Hello friends, welcome to my LifePage. मैं हूं आपके साथ Mradul Sharma और आज हम News Anchoring में आप अपना Career कैसे बना सकते हैं उसके बारे में जानेंगे। कई सवाल आपके जहन में आ रहे होंगे, कैसे लोग न्यूज Anchor बन जाते हैं, कैसे न्यूज प्रेजेंटर बन जाते हैं, कैसे आप जर्नलिज्म में जा सकते हैं। तो इन्हीं सवालों के जवाब जानेंगे। उससे पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं अपना दे देता हूं। मैं भोपाल से हूं, मेरी स्कूलिंग वहीं से हुई है, कॉलेज मैंने वहीं से पास आउट किया है, इंजीनियरिंग मैंने की है, उसके बाद मैं जर्नलिज्म की फील्ड में आया हूं। एज ए जर्नलिस्ट जब मैं इस फील्ड में एंटर किया था तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स मेरे सामने भी आई थी। कैसे मुझे कूप अप करना है, कैसे मुझे इस भागती दौड़ती जिंदगी में ये जो लाइफ होती है वो कई सारे फ्लॉज लेके आती है, कई सारी दिक्कतें लेके आती है, परेशानी लेके आती है, लेकिन उससे आप कैसे पार पाते हैं ये बहुत जरूरी हो जाता है। मैंने अपना Career 2012 में स्टार्ट किया था। एज ए इंटर्न मैं एक चैनल में गया था, वहां मैंने काम को सीखा, काम को जाना। उसके बाद धीरे धीरे मेरा Career स्टार्ट हुआ। दिल्ली में मैंने काम किया, उसके बाद मैं मध्य प्रदेश से हूं तो वहां पर मैंने भोपाल में न्यूज चैनल्स के लिए काम किया। I N D 24 में काम किया, बंसल न्यूज में मैं न्यूज प्रेजेंटर रहा, वहां पर मैंने बहुत कुछ सीखा और अभी राइट now मैं Zee Media में काम कर रहा हूं। अब अपन आगे बढ़ते हैं। ये तो मेरा Career हुआ, लेकिन आपके जहन में क्या चल रहा है, आपको Career में क्या करना है, ये जानना बहुत जरूरी हो जाता है। आपने देखा होगा कि आपके पेरेंट्स हैं वो आपके दिमाग में कुछ ना कुछ भरने की कोशिश हमेशा करते हैं कि आपको ये बनना। News Anchoring आते ही सबके दिमाग में फेस आ जाता होगा, नमस्कार करते हुए ऐसा हैंड रख के कि हाँ कोई न्यूज पढ़ता है। लेकिन न्यूज Anchor बेसिकली ये है, खबर का माध्यम क्या है। न्यूज़पेपर से भी आपको न्यूज मिलती है, लेकिन एक न्यूज Anchor होते हुए हम आपको ऑडियो और विजुअल के माध्यम से न्यूज पहुंचाते हैं, यानी एक ब्रॉडकास्ट मीडियम है, आप तक न्यूज पहुंचती है, खबरों में आप रहते हैं। अगर आप TV ऑन करते हैं तो आप तक खबर पहुंच सके, बेसिकली न्यूज Anchor का ये काम होता है। तो News Anchoring की सबसे पहले की सीढ़ी होती है, आप कैमरे को फेस करें और साथ-साथ न्यूज की जानकारी रखें। अगर आप Career में एज ए न्यूज Anchor आगे जाना चाहते हैं तो जर्नलिज्म के अलावा आपको क्या-क्या करना होगा। जर्नलिज्म के मैं बता देता हूं, pen, language, language is no bar. अगर हम खबरों की बात करें तो न्यूज न्यूज होती है, खबर खबर होती है, उसका कोई भी उसकी लैंग्वेज नहीं होती, उसकी कोई भाषा नहीं होती है। कोई भी भाषा हो, खबर आपके लिए खबर होनी चाहिए। लैंग्वेज, अगर आप हिंदी जर्नलिज्म में हैं तो हिंदी पे आपकी कमांड होनी चाहिए, अगर आप इंग्लिश से हैं तो इंग्लिश पर भी आपकी कमांड होनी चाहिए। लेकिन नाउ डेज जो हमारी सोसाइटी में आजकल चल रहा है, इंग्लिश और हिंदी दोनों साथ में कंपीट कर रहे हैं।
सबसे पहले बात होती है प्रेजेंटेशन की। प्रेजेंटेशन बहुत जरूरी हो जाता है क्योंकि जो आप प्रेजेंट कर रहे हैं वो आपके दर्शक को समझ आना चाहिए। आपकी जो ऑडियंस है उस तक समझ से पहुंचना चाहिए कि आप क्या उसे समझाना चाहते हैं। ऑडियंस बहुत इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि आपका मेन मोटिव यही है कि आप अपनी बात को ऑडियंस तक पहुंचा सकें, अपनी खबर को ऑडियंस तक पहुंचा सकें। तो प्रेजेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। कोशिश हमेशा यही करें कि जो भी आप बातें बोलते हैं वो सामने वाले को समझ में आ जाए। अब हम सबसे पहले न्यूज Anchor बनने के बाद रिकॉग्निशन, मतलब लोग आपको जानने लगते हैं। लेकिन ध्यान रखिए, जब भी आप न्यूज Anchor बनते हैं तो आप अपने काम से जाने जाएंगे। अगर आप अच्छे तरीके से न्यूज डिलीवर करेंगे या फिर आप क्रेडिबिलिटी को लेकर हमेशा जरूरी कदम उठाएंगे तो ही आप जाने जाएंगे। इसलिए न्यूज Anchor बनने के बाद आपको लोग जानते हैं, पहचानते हैं, ये एक फायदा जरूर मिलेगा। दूसरी, सबसे पहले जब भी कोई हमें देखता है या न्यूज सुनता है तो उसके दिमाग में एक बात आती है, क्या ये सच है, क्या ये ट्रुथ है? और वही हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज है कि आप कैसे ट्रुथ को डिलीवर कर रहे हैं। डिलीवरिंग द ट्रुथ कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। एक खबर को आदमी तक पहुंचाना, उसकी सच्चाई को, क्या अंदर की खबर है, कितनी वो सच है, कितनी झूठ है। सोशल मीडिया पर यूजुअली लोग झूठ फैलाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसको भी हमें संभालना पड़ता है। जिम्मेदार कंधों पर जो जिम्मेदारी है उसको निभाना पड़ता है। इसलिए यही कोशिश करें जब भी आप न्यूज Anchor बनता है। मैं सुबह उठता हूँ, थोड़ा वर्कआउट करता हूँ। वर्कआउट बहुत जरूरी है, आप एक न्यूज Anchor हैं, आपको फिट रहना है, फाइन रहना है। और उसके बाद मैं ब्रेकफास्ट वगैरह करके ऑफिस जाता हूँ। ऑफिस में सबसे पहला मेरा काम होता है न्यूज़पेपर, आज क्या खास हुआ है, कल क्या खास था, कौन सी ऐसी चीज है जो मुझसे मिस हुई है। मैं न्यूज़पेपर साइट्स पे जाके अपने न्यूज रूम में अपने दोस्तों से बात करके पता करने की कोशिश करता हूँ, अप टू डेट अपने आप को करता हूँ। उसके बाद हम जुट जाते हैं खबरों में। खबरें आती हैं, खबरें देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट है, कितनी जरूरी है, कितनी महत्वपूर्ण है। उसके बाद मैं तैयार होता हूँ, जो मेरी टीम है वो पूरा प्रोग्राम सेट करती है, मैं तैयार होता हूँ। उसके बाद मैं आप तक पहुंचता हूँ, न्यूज डिलीवर करता हूँ और उसके बाद धीरे धीरे हमारा काम शुरू हो जाता है। शाम होते होते कुछ ऐसी खबरें हो जाती हैं जो आपके लिए जरूरी हैं, तो उनकी जानकारी हम जुटाते हैं, हमारी पूरी टीम काम करती है, आप तक हम वो न्यूज पहुंचाते हैं। उसके बाद हमारा दिन खत्म हो जाता है, लेकिन दिन खत्म होने के साथ ही एक चैलेंज और जुड़ जाता है कि आज हमने क्या सीखा, क्या पाया। तो रोज इसका भी एनालिसिस हम करते हैं शाम को मीटिंग में, और फिर जानते हैं कि अगले दिन फिर उठना है, फिर आप तक खबर पहुंचानी है। तो ऐसे ही हमारा दिन चलता रहता है।
तो मैं आशा करता हूं कि जो भी मैंने आपको News Anchoring से रिलेटेड बताया है वो आप तक पहुंच गया होगा और आपको समझ आ गया होगा। ये जानना बहुत जरूरी है कि आपको Career में क्या करना है, ये मैंने आपको बताया है। News Anchoring में क्या चैलेंजेस होते हैं, क्या पॉजिटिविटीज हैं, क्या स्किल्स हैं, क्या एजुकेशन है, ये सब हमने जानने की कोशिश की है बहुत संक्षेप में, और मैं आशा करता हूं कि आप समझ गए होंगे। बहुत महत्वपूर्ण है, इस पर काम करें और जरूर सफलता आपको मिलेगी। बहुत शुक्रिया आपका।